हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं स्नेहा आपके लिए बहुत ही करामाती सी, यूनिक सी टिप्स लाई हूँ, जो इस गर्मी के मौसम में बहुत ही काम आएगी। और ये जाड़ा हो चाहे गर्मी चाहे बरसात, आप हमेशा इसका यूज़ कर सकेंगे। इसमें हम कपूर ले रहे हैं फ्रेंड्स, पतंजलि का। आप होम हवन या पूजा में इसे इस्तेमाल करते हैं फ्रेंड्स, अच्छी ब्रांड का लीजिएगा जिससे ये आपकी जो रेमेडी बने वो कारगर हो। और करामाती सा इसका यूज़ देखिएगा, लाइव प्रूफ मैं दूंगी फ्रेंड्स। इसके लिए पहले हम इस तरह से तोड़ लेंगे कपूर को। कपूर को फ्रेंड हम कुटनी से नहीं कूटेंगे, थोड़ा थोड़ा तोड़ लेंगे। मैंने सूजी का एक कवर लिया है, आप देख रहे होंगे इस तरह से, फिर उसी में कूटेंगे क्योंकि इसकी स्मेल बहुत ही तेज़ होती है फ्रेंड्स। इसे अच्छे से कूट लेना है, पर ध्यान रहे कि अच्छे ब्रांड का कपूर लेंगे तो ये अच्छा काम करेगा। कोरोना के समय बहुत लोगों की जान इस कपूर और अजवाइन ने बताया, बचाया, जिसका ऑक्सीजन लेवल बहुत कम था फ्रेंड्स, उसका ऑक्सीजन लेवल कपूर और अजवाइन की पोटली सूंघने पे बढ़ा है। यानी ये बहुत ही कारगर है। हम हवा शुद्ध करते हैं, अपने घर में होम हवन या पूजा में यूज़ करते हैं, शुद्ध घर का वातावरण करते हैं, सर में यूज़ करते हैं, तेल में डाल देते हैं। बच्चों के सर में अगर जुएं हैं तो ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी फ्रेंड्स। बचपन में माएँ यूज़ करती थी, मेरी माँ ने भी मेरे लिए यूज़ किया है पहले पहले, क्योंकि अब तो शैम्पूज़ आने लगे, पहले शैम्पू नहीं आते थे पुराने ज़माने में, तब उसे यूज़ किया जाता था। चलिए बातों ही बातों में मैंने कूट लिया अपने उसको, फिर से थोड़ा सा बारीक कर दे रहे हैं। करने के बाद आगे चलते हैं। आप पूरे वीडियो में बने रहिएगा फ्रेंड्स, तभी ये रेमेडी को पूरा बना पाएंगे और ये आपके लिए कारगर होगी। एक बार आप इसे ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। आप कहाँ से मेरा वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, ताकि मुझे पता चल सके कि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ वॉच होता है। फ्रेंड्स इस तरह सा छोटा सा फ्राई पैन आप ले लीजिए, या तो तड़का पैन, तड़का पैन ही मैंने लिया है फ्रेंड्स, क्योंकि तेल भी बहुत कम डालना है, कपूर भी एक टिक्की है और ये बेकार ना हो जाए बहुत ज़्यादा, तो मैं इसीलिए छोटा सा बर्तन ली हूँ फ्रेंड्स। अगर आपके पास छोटा ना हो तो बड़ा भी ले सकते हैं। कपूर डाल दिया, फिर उसमें सरसों का तेल मैं डालूंगी और सरसों का तेल डालते समय फ्रेंड्स, डालने के बाद थोड़ा सा मिला लीजिए। अगर सरसों का तेल ना हो तो यहाँ आप तिल ऑयल डाल सकते हैं, तीसी तेल डाल सकते हैं, या आप जो भी तेल यूज़ करते हैं उसे भी डाल दीजिए। डालने के बाद मिला लीजिए। जब अगर प्योर आपका कपूर होगा तो फ्रेंड हल्का सा भी गर्म करने पे ये गर्म हो जाएगा।
और बहुत ही अच्छा करामाती सा ये बनकर तैयार होगा। देखिए मैंने तेल रख दिया और तेल में हमारा पूरा कपूर गल गया। कुछ लोग कहते हैं कि कपूर गलता नहीं तो उनका कपूर अच्छा नहीं होता। जब कपूर गल जाता है तो उसे ही प्योर माना जाता है फ्रेंड्स। इस तरह से अब हम लेंगे प्याज और प्याज को लेके इसे हम छीलेंगे नहीं फ्रेंड्स, ऊपर का पोर्शन काटेंगे, नीचे के पोर्शन आपको कट नहीं करना है। छिलके सहित ही ये रेमेडी के लिए इस्तेमाल करना है। थोड़ा सा बड़ा पोर्शन और काट दीजिए ताकि हमें होल बनाने में आसानी हो। फ्रेंड्स, इसे अब हम होल बनाने के लिए चार कट लगाएँगे। एक प्लस में आपको कट लगाना है, पर ध्यान रहे कि बाहर की परतें ना कटें, दो से तीन परतें छूटी रहें, जिससे जब हम होल करें तो हमारे प्याज से जो रेमेडी बनाए वो होल होके रिसे ना। तो इस तरह से आप तो जान रहे हैं ऑयल का यूज़ होगा, पर फ्रेंड इसमें हम ऑयल डाल के बाती नहीं डालेंगे। वीडियो को आप पूरा वॉच कीजिएगा, देखिएगा कैसे धीमे धीमे हम खुरच के निकाल लेंगे। इस तरह से निकाल लीजिए। और इस प्याज को भी हम फेंकेंगे नहीं फ्रेंड्स, इस प्याज को आप तड़के में यूज़ कर सकते हैं, या तो आप चाहें तो इसका यूज़ दाल फ्राई करने में, मसाले में कहीं भी कर सकते हैं। और ये साफ हाथों से मैंने किया है, ये कपूर वाले हाथ से हमने नहीं किया, हाथ धुल लिया है। आपको एक वीडियो देती हूँ जो बहुत आपके लिए हेल्पफुल होता है। इसकी दो से तीन परतें फ्रेंड हम छोड़ देंगे। पीछे आप देख रहे हैं जो पोर्शन है उसे हमें, क्योंकि स्टेबल नहीं हो पाएगी जो हमारी प्याज है, इसके लिए हमें इसे कूटना पड़ेगा फ्रेंड। पीछे की तरफ चाकू से मत काटिएगा, नहीं तो इसमें होल हो जाएगा। इस तरह से हम कूट के चेक करेंगे। देखिए प्याज अभी भी लुढ़क जा रही है फ्रेंड, स्टेबल नहीं हो रही है, तो इसे हम इस तरह से स्टेबल कर लेंगे कूटते हुए। तो थोड़ा थोड़ा हैमर करेंगे तब आपको अच्छे से आपकी स्टेबल हो जाएगी प्याज, क्योंकि इसे हमें डायरेक्ट टेबल पर स्टेबल करना है। और ये देखिए इस जो बाकी बची हुई प्याज है इसे आप खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं, और ये आप तड़का लगाने या मसाले वगैरह में यूज़ कर लीजिए। फ्रेंड्स फ्रेंड आप सोच रहे होंगे कि ये तेल मैं डालूँगी प्याज के अंदर और दिया जला दूँगी, पर ये नहीं है फ्रेंड्स। चलिए आगे देखते हैं। पहले इस तेल को हम गरम कर लेते हैं। गरम करने पे देखते हैं कि हमारा कपूर एकदम अच्छे से मेल्ट हो गया। अगर कपूर अच्छा नहीं होता तो फ्रेंड ऑयल में मेल्ट नहीं होता, पर ये ब्रांडेड कपूर है, मेल्ट हो गया अच्छे से।
और आपको ये दिख रहा है फ्रेंड, इसमें एक मैंने कप डाला है पट्टी। फ्रेंड्स, मेरे पास कॉटन वाली रुई नहीं थी, पर छोटी दिया वाली बाती भी आप इसमें डाल सकते हैं। ये क्लिप मिस हो गई थी क्योंकि मैंने कैमरा ऑन नहीं किया था, मेरे हाथ में तेल लग गया था फ्रेंड्स, इस तेल में हाथ डालने की वजह से। मैं अकेले ही वीडियो बनाती हूँ तो मैंने ऑन नहीं कर पाया, फिर इसीलिए सेकंड टाइम आपको दिखा रही हूँ कि इस तरह से तेल में डुबो लेंगे। हम बैंडेज वाली पट्टी या कॉटन या मलमल का कपड़ा कुछ भी डाल सकते हैं, कोई बात नहीं, हमें सिर्फ इसे जलाना ही है फ्रेंड्स। अगर कॉटन की बत्ती की बजाय हम इस तरह की पट्टी का यूज़ करेंगे, कॉटन वाली या कॉटन के मलमल कपड़े का, और नहीं तो आप पूजा वाली इस तरह की बाती को भी इसी तेल में डुबो लीजिए और डुबोने के बाद जलाइए, बहुत अच्छे से जलेगी फ्रेंड्स। पर ये थोड़ा ज़्यादा मात्रा में मैंने मोटी सी इसे बनाया है और इसे जलाऊंगी ताकि इससे धुआं हो और पूरे घर का वातावरण बहुत ही अच्छा हो। अगर दिन में मक्खी वगैरह घर में आ रही, गर्मियों का सीज़न है फ्रेंड्स, तो आप दिन में लगा दीजिए, मैं तो शाम के समय लगा रही हूँ। इस तरह से देखिए, लाइट को ऑफ कर दिया है और इस तरह से मैं लगा दूंगी और पूरे कमरे को बंद कर दूंगी फ्रेंड्स। देखिए दीपक कितने अच्छे से जल रहा है, देखने में भी अच्छा लग रहा है। और हम वॉक पे चले जाएंगे। देखिए इस तरह से मैंने खिड़की पे लगा दिया है थोड़ी देर के लिए, उसके बाद हम सोफे के पास लगा देंगे। कूलर जहाँ रखते हैं फ्रेंड्स वहाँ लगा देंगे। धुआं भी घर में फैल जाएगा और वातावरण भी बहुत अच्छा सा हो जाएगा, है ना यूनिक सी टिप्स फ्रेंड्स। मच्छर या तो मर जाएंगे या हमारे घर से भाग जाएंगे और घर में एक शुद्ध वातावरण हो जाएगा, साथ ही साथ खुशबू फैल जाएगी, आपके बच्चों को भी अच्छा लगेगा। सोफे वाले टेबल पर भी आप जाके यानी डाइनिंग रूम में भी इसे थोड़ी देर रख दीजिए और बहुत ही अच्छी टिप्स है। एक बार फ्रेंड्स अपनाइए, तब मुझे बताइए आपको ये टिप्स कैसी लगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.